आज हम जानेंगे ग्राम स्टेन के बारे में। ग्राम स्टेन माइक्रोबायोलॉजी विभाग में एक ही इम्पॉर्टेंट रोल है इसका। यहाँ तक कि बैक्टीरियोलॉजी जो लैब है इसके बिना अधूरी है। कहा जा सकता है कि बैक्टीरियोलॉजी लैब है इस ग्राम स्टेन के बिना अधूरी है। तो ग्राम स्टेन करने के लिए हमें करना क्या पड़ता है, पहला जो स्टेप है इसमें स्लाइड प्रिपरेशन। तो इसके लिए स्लाइड बनाना पड़ता है, यानी कि स्मीयर बनाना पड़ेगा। तो फर्स्ट क्या करेंगे, एक क्लीन स्लाइड लेंगे। क्लीन स्लाइड लेकर उस पर स्मीयर बनाना होता है। तो स्मीयर बनाने के लिए दो तरीका है। यदि हम डायरेक्ट सैंपल से स्मीयर बना रहे हैं तो लूप फुल सैंपल लेके ओवल शेप स्मीयर पर इस तरह फैला देंगे और उसको एयर ड्राई करके हीट फिक्स कर लेंगे। दूसरा तरीका है कि यदि हम किसी कल्चर प्लेट से, कोई कल्चर प्लेट है जहाँ पर कोई बैक्टीरियल ग्रोथ हुई है, वहाँ से स्मीयर बनाएंगे तो सबसे पहले इसके ऊपर एक बूंद नॉर्मल सलाइन डालेंगे। नॉर्मल सलाइन डालने के बाद स्ट्रेट वायर से यहाँ से एक कॉलोनी उठाएंगे और इस कॉलोनी को मिक्स करके एकदम इमल्सीफाई कर देंगे। इमल्सीफाई करने के बाद इसको भी ओवल शेप इस तरह फैला देंगे और एयर ड्राई करेंगे। एयर ड्राई करने के बाद इसको हीट फिक्स कर देंगे। इस प्रकार हमारा प्रथम स्टेप कंप्लीट होता है, जिसमें स्मीयर बनाना यानी स्लाइड प्रिपरेशन है। दूसरे स्टेप में क्या करते हैं कि अब इसको स्टेन करेंगे। जो हमने स्लाइड बनाया है इसको स्टेन करेंगे। स्टेन करने के लिए इसमें चार, चार स्टेप है। पहला है क्रिस्टल वायलेट। ये जो प्राइमरी स्टेन होता है, क्रिस्टल वायलेट प्राइमरी स्टेन होता है। सबसे पहले पूरे स्मीयर को क्रिस्टल वायलेट के द्वारा कवर करेंगे। कवर करने के बाद उसको एक मिनट के लिए वेट करेंगे। एक मिनट के बाद वॉश आउट कर देंगे। जो एक्सेस स्टेन है उसको वॉश आउट कर देंगे। दूसरे स्टेप में ग्राम आयोडीन सोल्यूशन जो एक मॉडरेंट का काम करता है उसको पूरे स्मीयर पर कवर करेंगे। कवर करने के बाद एक मिनट के लिए वेट करेंगे। वेट करने के बाद उसको वॉश आउट कर देंगे। थर्ड स्टेप में क्या करते हैं कि थर्ड स्टेप में 95% अल्कोहल या एसीटोन के द्वारा स्मीयर को वॉश करेंगे। 10 से 20 सेकंड के लिए स्मीयर पर डालेंगे, उसके बाद उसको वाटर से वॉश कर देंगे। फिर फोर्थ स्टेप में, फोर्थ स्टेप में क्या करते हैं, फोर्थ स्टेप हमारा काउंटर स्टेन होता है। काउंटर स्टेन में यूज होता है सेफ्रानिन का। सेफ्रानिन को पूरे स्मीयर पर कवर करेंगे एक मिनट के लिए। एक मिनट के बाद उसको वॉश आउट कर देंगे। इस प्रकार हमारा ग्राम स्टेन पूरा होता है और जो स्मीयर हमने स्टेन किया है उसको एयर ड्राई करेंगे। एयर ड्राई करने के बाद hundred x oil immersion objective पर उसको ऑब्जर्व करेंगे। ऑब्जर्व करने के बाद देखते हैं कि मिलता क्या है। यदि बैक्टीरिया ग्राम पॉजिटिव होगी, पर्पल कलर की दिखेगी या वायलेट कलर की दिखेगी। यदि ग्राम निगेटिव होगी तो या तो रेड कलर की दिखेगी या तो पिंक कलर की। अभी तक हम हमने जाना कि ग्राम स्टेन करते कैसे हैं और क्यों करते हैं। तो ग्राम स्टेन का क्यों करते हैं कि ताकि हमें पता चल सके कि बैक्टीरिया जो हम बैक्टीरिया ग्रो करा रहे हैं या जो बैक्टीरिया है वो ग्राम पॉजिटिव है कि ग्राम निगेटिव है। अच्छा, कोई बैक्टीरिया ग्राम पॉजिटिव क्यों होता है या ग्राम निगेटिव क्यों होता है, ये जानने के लिए हमें उसका प्रिंसिपल पढ़ना पड़ेगा। तो अगला स्टेप पे हम देखते हैं प्रिंसिपल। तो ग्राम जो पॉजिटिव बैक्टीरिया है उसकी प्रिंसिपल जानते हैं क्या है। तो जो प्रिंसिपल है Gram staining की, इसको हम दो स्टेप में पढ़ेंगे, एक ग्राम पॉजिटिव के लिए, एक ग्राम निगेटिव के लिए। तो यहाँ पर जो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया है उसकी जो सेलवाल है, सेलवाल जो आउटर मेम्ब्रेन है बहुत ही पतली होती है, यानी ये लिपिड की बनी होती है और लिपिड का जो कंटेंट होता है, लिपिड जो कंटेंट होता है वेरी लो होता है, यानी लिपिड कंटेंट वेरी लो होता है। जबकि जो आउटर मेम्ब्रेन के नीचे प्रोटीन शुगर कॉम्प्लेक्स होता है, जिसको पेप्टिडोग्लाइकान बोला जाता है, इसका जो कंटेंट होता है काफ़ी हाई होता है, यानी कि जिसका जो लेयर होता है काफ़ी थिक होता है, यानी ये थिक लेयर होता है, थिक लेयर। और आउटर मेम्ब्रेन यानी लिपिड कंटेंट ये बिल थिन लेयर होता है, थिन लेयर होता है। और जब हम ग्राम स्टेन करते हैं फर्स्ट स्टेप में, जब हम क्रिस्टल वायलेट को डालते हैं तो क्रिस्टल वायलेट जो होता है पेप्टिडोग्लाइकान के साथ रिएक्ट कर जाता है। और दूसरे स्टेप में जब हम आयोडीन सोल्यूशन डालते हैं तो यही क्रिस्टल वायलेट आयोडीन सोल्यूशन के साथ रिएक्ट करके क्रिस्टल वायलेट आयोडीन कॉम्प्लेक्स बनाता है, क्रिस्टल वायलेट आयोडीन कॉम्प्लेक्स बनाता है।
थर्ड स्टेप में जब हम डिकलराइज करते हैं, जब डिकलराइज करते हैं अल्कोहल के द्वारा, जब हम डिकलराइज करते हैं अल्कोहल के द्वारा, तो अल्कोहल क्या करता है, एक डिहाइड्रेंट का काम करता है, डिहाइड्रेंट का काम करता है, यानी कि जो आउटर मेम्ब्रेन होती है ये डिहाइड्रेट हो जाती है। डिहाइड्रेट हो जाने की वजह से जो उसमें पोर होते हैं वो श्रिंक कर जाते हैं और क्लोज हो जाते हैं, जिससे जो क्रिस्टल वायलेट आयोडीन कॉम्प्लेक्स बना होता है वो वॉश आउट होने से बच जाता है और जो बैक्टीरिया होती है वो पर्पल कलर की दिखती है। और ग्राम निगेटिव में जस्ट उल्टा होता है, क्योंकि ग्राम निगेटिव का जो सेल वॉल होती है बैक्टीरिया की, आउटर मेम्ब्रेन इसकी हाई लिपिड कंटेंट का होता है, हाई लिपिड कंटेंट होता है, यानी कि आउटर मेम्ब्रेन जो लिपिड लेयर होती है वो लिपिड लेयर वो थिक होती है, और जो पेप्टिडोग्लाइकान होता है इसका जो लेयर होता है बाकी थिन होता है, थिन होता है, यानी कि low content, content of peptidoglycan. Same वही प्रोसीजर होता है कि जब हम क्रिस्टल वायलेट को डालते हैं तो क्रिस्टल वायलेट पेप्टिडोग्लाइकान के साथ रिएक्ट कर जाता है। दूसरे स्टेप में जब हम आयोडीन सोल्यूशन डालते हैं तो क्रिस्टल वायलेट आयोडीन कॉम्प्लेक्स इसमें भी फॉर्म होता है, क्रिस्टल वायलेट आयोडीन कॉम्प्लेक्स इसमें भी फॉर्म होता है, but due to thin layer of peptidoglycan and thick layer of lipid, जो क्रिस्टल वायलेट आयोडीन कॉम्प्लेक्स होता है वॉश आउट हो जाता है। कब? जब हम डिकलराइजर का यूज करते हैं यानी अल्कोहल का यूज करते हैं, तो अल्कोहल क्या करती है कि लिपिड की जो लेयर है इसको डिजॉल्व कर देती है, लिपिड लेयर को डिजॉल्व कर देती है, जिससे crystal violet iodine complex leach out हो जाता है यानी बह जाता है। और फोर्थ स्टेप में जब हम काउंटर स्टेन डालते हैं यानी सेफ्रानिन डालते हैं, तो यही सेफ्रानिन हमें रेड कलर या पिंक कलर की दिखती है, जिससे जो बैक्टीरिया होती है वो रेड कलर या पिंक कलर की दिखती है, तो हम कहते हैं ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया है। आइए कुछ एग्जाम्पल देखते हैं gram negative gram positive bacteria की। सबसे पहले देखते हैं gram positive cocci. Gram positive cocci जो पेयर में स्टेफिलोकोकस, स्ट्रेप्टोकोकस, एंटरोकोकस, टेट्राड हैं माइक्रोकोकस, स्टेफिलोकोकस, ग्रुप में स्टेफिलोकोकस, चेन में streptococcus, lancet streptococcus pneumoniae. Gram negative cocci जैसे नेजेरिया, मोरेक्जेला एंड बेलुनेला, ये है ग्राम पॉजिटिव कोकाई और ग्राम नेगेटिव कोकाई। अब आगे देखते हैं ग्राम पॉजिटिव बैसिलाई के बारे में। बैसिलाई यानी रॉड शेप, कोकाई मतलब ओवल शेप। तो इस तरह जो स्मॉल साइज की होती है जैसे लिस्टेरिया मोनोसाइटोजेंस, कॉर्नीबैक्टीरियम, ये देखने में छोटी रहती हैं। मीडियम साइज की होती हैं लैक्टोबैसिलस, और इससे बड़ी होती हैं, लार्ज शेप होती है क्लोस्ट्रीडियम एंड बैसिलस। प्लियोमॉर्फिक जो होती है यानी कि इनका कोई रेगुलर शेप नहीं होता है, ये Gardnerella vaginalis. Gram negative coccobacilli, ये देखने में तो कोकस लगती हैं और बैसिलाई की तरह दिखती हैं, इसलिए इनको कोकोबैसिलाई कहा जाता है, जैसे ब्रोटेला और हीमोफिलस स्पीसीज। अब आगे देखते हैं कुछ ग्राम निगेटिव बैसिलाई के बारे में, जैसे Pseudomonas, Klebsiella, Proteus, Salmonella, Providencia, E coli, Moraxella, ये सब ग्राम निगेटिव बैसिलाई हैं जो रॉड शेप होती हैं, यानी पिंक कलर की दिखती हैं। Thanks for watching.